बच्चो जब हम शाम के समय में गाड़ी से जाते हैं और हमारे आग के सामने अचानक से कुछ आ जाता है तो हम अपनी पल के बंद कर लेते हैं ऐसा ही कुछ जब हम गरम चीजों को छूते हैं तो हम अपने हाथ को तुरंद हटा लेते हैं इसी प्रकार से अगर हम पैदल चल रहे हो और हमारे पैर में कुछ चुप जाए तो हम अपने पैरों को भी हटा लेते हैं तो इस प्रकार की प्रतिक्रिया जो होती है इनकी सूचना समय समय पर हमारे शरीर के अंगों के द्वारा मिलती है चलो बताओ तो इसमें कौन-कौन से अंग शामिल होंगे मेरू रज्जू और मस्तेश्क वेरी गुड और साथ ही तंत्री का कोशिका भी इसमें शामिल होते हैं ठीक है तो चलो इसे समझने के लिए हम एक रिया कलाब करते हैं प्रिया तुम्हें इस लकड़े को जो मेरे हाथ में है इसका एक उपरी सीरे को पकड़ना है ठीक है और रिया तुम्हें इस अंतिम छोड़ को पकड़ने की कोशिश करनी है और प्रिया इसे छोड़ने के पहले तुम रिया को बताओगी ठीक है रिया अब मैं काउंटिंग कर रही हूं जैसे वन बोलों के छुट जाएगा तुम्हें पकड़ना है ठीक है थ्री टू वन तो रिया तुम इसका अंतिम छोड नहीं पकड़ पाए तुमने लकड़ी बीच से पकड़ी ऐसा क्यूं हुआ तो ऐसा इसली हुआ क्यूंकि प्रिया ने सूचना रिया को दी और ये सूचना कानों से होते हुए हमारे तंत्र ये का तंत से होते हुए मेरू रज्जू से मस्तिक्ष में पहुची जब तुमने बोला और ये सूचना रिया के कानों तक पहुची कानों से ये सूचना मस्तिक्ष में गई और इसके प्रती प्रतिक्रिया हातों के द्वारा व्यक्त हुई इसलिए तब तक ये लकड़ी न नहीं पकड़ पाए.